CV RAMAN का जीवन परिचय। CV RAMAN का पूरा नाम चंद्रशेखर वेंकटरमन था, लेकिन लोग उन्हें प्यार से सी वी रमन कहते थे। सी वी रामन ऐसे पहले भारतीय वैज्ञानिक थे जिनको एशिया महाद्वीप के सभी देशों के वैज्ञानिकों में सबसे पहला नोबेल पुरस्कार मिलने का गौरव प्राप्त है। सी वी रमन को यह पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में रमन प्रभाव, रामन इफेक्ट की खोज के उपरांत दिया गया था। सी वी रमन भारत के उन महान वैज्ञानिकों में से एक हैं जिनकी वजह से भारत का गौरव अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ गया। पूरा नाम चंद्रशेखर वेंकटरमन। जन्म 7 नवंबर 1888, मृत्यु 21 नवंबर 1970। पिता चंद्रशेखर अय्यर, माता पार्वती अम्मल। विवाह लोक सुंदरी। जन्मस्थान तिरुचिरापल्ली, तमिलनाडु। शिक्षा 1906 में एम डॉट एस सी भौतिक शास्त्र। चंद्रशेखर वेंकटरमन सी वी रामन का जन्म 7 नवंबर 1888 में तिरुचिरापल्ली, तमिलनाडु में हुआ। उनके पिता का नाम चंद्रशेखर अय्यर एवं माता का नाम पार्वती अय्यर था। इनके पिता कॉलेज में भौतिक विज्ञान के अध्यापक थे। सी वी रमन बचपन से ही पढ़ने लिखने में काफी होशियार थे। इन्होंने महज 12 वर्ष की उम्र में मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली। मैट्रिक की पढ़ाई के बाद इनके पिता की इच्छा थी कि रमन आगे की पढ़ाई विदेश जाकर करें, लेकिन उस समय रमन का स्वास्थ्य ठीक नहीं था, इसीलिए चिकित्सक ने उन्हें देश में रहकर ही आगे की पढ़ाई जारी रखने की सलाह दी। सी वी रमन ने अपनी आगे की शिक्षा प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास से प्राप्त की। उन्होंने 1904 में बा और 1907 में भौतिक विज्ञान से एम डॉट एस सी की परीक्षा उत्तीर्ण की। एम डॉट एस सी की परीक्षा के दौरान रमन ने प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास में प्रथम स्थान प्राप्त किया। भौतिक विज्ञान से रमन को काफी लगाव था। उन्होंने अपने कॉलेज के दिनों से ही शोध करना आरंभ कर दिया था। सन 1996 में प्रकाश विवर्तन पर उनका पहला लेख प्रकाशित किया गया था। सर सी वी रमन के वैवाहिक जीवन की बात करें तो इनकी पत्नी का नाम लोक सुंदरी था। इनकी शादी एक प्रेम विवाह जैसी ही थी। दरअसल एक दिन सी वी रामन एक लड़की को वीणा बजाते हुए देखा। वीणा की मधुर आवाज ने उन्हें मंत्रमुग्ध कर दिया। उस आवाज का उन पर ऐसा जादू चला कि वे उस लड़की पर लट्टू हो गए।
अगले दिन उन्होंने उस लड़की के माता-पिता से मुलाकात की और विवाह की इच्छा जताई। उस लड़की का नाम लोकसुंदरी था। लोकसुंदरी के माता-पिता उसका विवाह रमन के साथ करने के लिए तैयार हो गए। सन 1970 में सिविल सर्विस की एक परीक्षा पास करने के बाद उन्हें कोलकाता में डिप्टी अकाउंटेंट जनरल की नौकरी मिल गई। इस नौकरी के मिलने के बाद वह कोलकाता चले गए। कोलकाता में वह एक किराए का घर लेकर रहने लगे। उनका विज्ञान से इतना लगाव था कि वह इस पद की व्यस्तता के बावजूद ऑफिस के काम से कुछ समय निकालकर Indian Association for Cultivation of Science की प्रयोगशाला में समय बिताते थे। कुछ साल बाद सरकारी नौकरी से उनका मन ऊब गया। वह विज्ञान जगत में कुछ करना चाहते थे। उन्होंने सन 1917 में अपनी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और कोलकाता विश्वविद्यालय में भौतिक विज्ञान के प्रोफेसर के पद पर नौकरी करने लगे। सन 1921 में उन्हें समुद्र यात्रा करने का पहला अवसर मिला। इस यात्रा के दौरान उन्होंने समुद्र में ग्लेशियर का चमचमाता नीला रंग देखने को मिला। उन्होंने कुछ समय के लिए ग्लेशियर के नीले रंग होने पर शोध किया और सभी प्रयोग के आधार पर उन्होंने ग्लेशियर की नीली होने का भेद समझाया। रमन प्रभाव की खोज। रमन प्रभाव की खोज के पीछे एक दिलचस्प कहानी है। यह बात है सन 1927 की, जब सी.वी. रमन अपने किसी जानने वाले के साथ अपनी प्रयोगशाला का भ्रमण कर रहे थे। तभी उनके एक शिष्य के एस कृष्णन ने उन्हें एक खबर सुनाई। दरअसल खबर यह थी कि प्रोफेसर कोम्पटन को उस समय एक्स किरणों के प्रकीर्णन पर नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। उसी समय सी.वी. रमन के दिमाग में एक बात घर कर गई। वह सोचने लगे, यदि जिस प्रकार पदार्थ से गुजरने पर एक्स किरणों में परिवर्तन आता है, क्या प्रकाश में भी उसे पारदर्शी माध्यम से गुजरने पर परिवर्तन नहीं आएंगे? यह प्रश्न उनके मस्तिष्क में बार-बार घूमता रहा और वे इस प्रश्न के उत्तर पाने के लिए अलग-अलग तरह के प्रयोग करते रहे। चार महीने की बेजोड़ मेहनत और प्रयोगों से उन्हें उनके सवालों के जवाब मिले। 16 मार्च 1928 को सर सी.वी. रमन ने बेंगलुरु में एक वैज्ञानिक सम्मेलन के दौरान रमन प्रभाव की घोषणा की और परिणाम स्वरूप लोगों के सामने रमन प्रभाव के सिद्धांतों को रखा।
इसी रमन प्रभाव की खोज पर सन 1930 में उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रमन प्रभाव पर विश्व भर में अनेकों शोध किए गए। रमन प्रभाव अणुओं की संरचना को समझने में बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ। इस खोज के बाद 10 वर्षों के अंतराल में 2000 से भी अधिक पदार्थों की संरचना का पता चला और लेंसर के आविष्कार के बाद रमन प्रभाव पर क्रांति सी आ गई। इन वर्षों में रमन प्रभाव पर इतना काम हुआ कि आज भी वैज्ञानिक सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। सन 1924 में सर सी वी रमन लंदन की रॉयल सोसाइटी के सदस्य चुने गए। सन 1945 में उन्होंने बेंगलुरु के पास रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना की। इसके बाद वह जीवन भर इसी संस्थान के लिए लगातार काम करते रहे। सन 1970 बेंगलुरु में इस महान वैज्ञानिक का निधन हो गया।